नमस्कार, मैं हूं Mukesh Kumar, एक बार फिर से स्वागत करता हूं BRAIN POWER ZONE YouTube channel में। और आज मैं लेकर आया हूं बिहार बोर्ड बारहवीं के दिगंत भाग टू से लिया गया काव्य खंड का थ्री चैप्टर, जिसका नाम है तुलसीदास जी द्वारा लिखा गया ये पद है। और इसको हम लोग व्याख्या वाले वीडियो जो है दो तीन हमने तैयार कर दिया है, आप वहाँ, इसके डिस्क्रिप्शन में जाकर चेक कर सकते हैं, या लाइन बाय लाइन सब्सक्रिप्शन किए होंगे तो नीचे सीरियली आपको दिख जाएगा नीचे वीडियो मेरा। चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन को। फर्स्ट क्वेश्चन है, कविता करके तुलसी ना लसे, कविता लसी पा तुलसी की कला। ये जो पंक्तियाँ हैं किनको अमर बनाती हैं, किसको अमर बनाती हैं? तो ये तुलसी जी की कविता को अमर बनाती हैं, क्योंकि तुलसी जी का नाम इसमें है तुलसी, तो स्वाभाविक बात है कि तुलसी का ही इसमें गुणगान होगा और इनकी कविता को अमर बनाती है ये लाइन जो है पंक्तियाँ हैं। अगला क्वेश्चन है, तुलसीदास जी का जन्म कब हुआ था? तो जन्म हम आपको डिटेल बता चुके हैं, ये इनका जन्म 1543 ईस्वी में हुआ है, उत्तर प्रदेश में हुआ था। नेक्स्ट है, तुलसीदास जी का जन्म कहाँ हुआ था? आ गया बात, यही चीज़ हम लोग सोच ही रहे थे। तुलसीदास जी का जन्म की बात करें तो इनका जन्म हुआ था राजापुर बंदा, उत्तर प्रदेश में इनका जन्म हुआ था। इनकी सारी डिटेल जीवनी हमने अपलोड कर चुके हैं और आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुलसीदास जी का मूल नाम क्या था, मतलब ओरिजिनल नाम क्या था? तो राम बोला, इनका बचपन में नाम था राम बोला, बाद में तुलसीदास जी से प्रचलित हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तुलसीदास के माता पिता का नाम क्या था? तो हुलसी एवं आत्माराम दुबे, यही उनके माता पिता का नाम था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि तुलसीदास जी की पत्नी का क्या नाम था? रत्नावली, इनके पत्नी का नाम था रत्नावली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुलसीदास के दीक्षा गुरु कौन थे? तो दीक्षा गुरु की बात करें तो नरहरि दास इनका पालन पोषण और शिक्षा दीक्षा दिए थे। नेक्स्ट है, खाली जगह को भरना है कि पेट भरी तुलसी ही जेवाइए डैश डैश सुधा सुनाजू। इसमें होगा क्या कि ये जो पद लिया गया है उसमें से ये लाइन दिया गया जिसमें खाली स्थान भरना है, तो इसमें भक्ति हो जाएगा, भक्ति पेट भर जाएगा तुलसी जी का। जैसे ही वो भक्ति के सुधा अमृत को वो ले लेंगे, पान करेंगे भक्ति के अमृत का, तो उनका पेट जो है भर जाएगा, जीवन तरनहार हो जाएगा। नेक्स्ट है, तुलसीदास के शिक्षा कहाँ से मिली थी? तो इनको शिक्षा मिलने की जब बात है तो बहुत ऐसे स्वाध्याय तो किए ही थे, लेकिन इनको उपयुक्त सभी इसमें जो है इतिहास पुराण से भी मिला था, स्मृतियाँ काव्य से भी मिला था, चारों वेद से भी हुआ था, षड दर्शन, छह दर्शन से भी हुआ था। तो ये उपयुक्त सभी हो जाएगा, इस सभी में से इनको शिक्षा मिली थी। नेक्स्ट है, तुलसीदास ने घर का परित्याग क्यों किया था? तो वही बात है, हमने बताया था कि पत्नी के फटकार से वो घर का त्याग किए थे। वो पीछे पीछे अपने पत्नी से प्रेम रखते थे, लगाव रखते थे, जिसके चलते अपने पत्नी के पीछे पीछे जा पहुँचे उनके मतलब मायके ससुराल। तो वो उनके पत्नी फटकारते हुए बोलती है कि लाज ना आवत आपको, दौड़े आया हूँ साथ, धिक धिक ऐसे प्रेम को कहाँ कहूँ मैं नाथ, अस्थि चर्मम देहमम तो में ऐसी प्रीति, ऐसी जो श्री राम में होती न भव भीति। वही है, धिकार है ऐसे प्रेम पे कि आप मेरे पीछे पीछे दौड़े चले आए हैं, लाज नहीं आता है आपको क्या, दौड़े दौड़े चले आए हैं पीछे पीछे, इतना चमड़े से मेरा जो प्रेम रखते हैं आप, उतना अगर श्री राम से करते तो आपका जीवन तरन आर हो जाता। यही सुन के तुलसीदास जी वहाँ से मुख मोड़ के आए और काव्यों को पढ़ने लगे और अध्ययन करके काव्यों की रचना करने लगे और श्री राम की भक्ति में लीन हो गए। आगे बढ़ते हैं, तुलसीदास की अस्थायी निवास कहाँ था? तो ये काशी में, काशी चित्रकूट में इनका अस्थायी निवास था, वहाँ पे इन्होंने ज़्यादा समय व्यतीत किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुलसीदास का व्यक्तित्व कैसा था? तो व्यक्तित्व की बात करें यानी पर्सनालिटी की बात करें तो ये विनम्र भी थे, मृदुभाषी भी थी और गंभीर शांत स्वभाव के थे। तो इसमें से सभी आंसर मेरा सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, फिर खाली स्थान आ गया है कि नाम लय भरे डैश डैश एक प्रभु दासी दास कहाई। नाम लय उदर, अपना पेट भरता है, नाम ले लेके अपना उदर मतलब पेट पालता है, एक प्रभु दासी दास का वो बताता है कि आपके दासी का भी एक दास है। वो कहता है अपने आप को कि आपके दासी का भी मतलब सीता माता को बता रहे हैं श्री राम प्रभु से कि श्री राम प्रभु के दासी सीता माँ और उनके भी दास एक अपने आप को कहता है जो तुलसीदास जी हैं, और नाम ले लेके अपना उदर पेट पालता है। नेक्स्ट है, तुलसीदास की शिक्षा किन पुस्तकों से मिली है? तो आपको बता दें तुलसीदास जी का जो शिक्षा मिली है शेष सनातन से मिली है और काशी के विद्वान लोगों से इनको सत्संग में ऐसे कहा होते हैं, सत्संग जो होता है, प्रवचन होता है, उनमें से इन्होंने बहुत सारे ज्ञान हासिल किए थे। नेक्स्ट है, तुलसीदास के तीर्थ यात्राएं कहाँ कहाँ की? तो इसमें भी उन्होंने बहुत सारे तीर्थ यात्रा किए हुए हैं। सुकरेत और अवध, चित्रकूट, प्रयाग, मथुरा, वृंदावन, कुरुक्षेत्र, हरिद्वार, बद्रीनाथ, मिथिला, जगन्नाथपुरी, रामेश्वर, काशीवर, उपयुक्त सभी इसमें हो जाएगा इसका आंसर।
तो I hope you understand, अच्छे से समझ में आया होगा। और इसका एक बार दो बार प्रैक्टिस कर लीजिएगा, याद हो जाएगा यहीं पे। तब तक के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक नहीं किए तो लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, और भी बहुत सारे वीडियो आने वाले। धन्यवाद।